दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आज मैं आपको 8 मार्क्स के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके इकोनॉमिक्स के, वो मैं आपके साथ आज शेयर करने वाला हूं। लेकिन एक चीज यहां पे मैं आपको बता दूं कि अब ये सीरीज 1 होने वाली है, सीरीज 2 आती है कि नहीं आती है, या सारी चीजें आप पे डिपेंड करती है। आप जितना सपोर्ट दिखाओगे, जितना प्यार दिखाओगे, जितना दोस्तों शेयर करोगे, हमें मोटिवेट करोगे, बट ऑब्वियसली बात है हम उतनी चीजें ही आपके लिए लेकर आ पाएंगे, ठीक है। अगर आप देखोगे मॉर्निंग में ही मैंने आपको 1 पेज का जो है, अ, इकोनॉमिक्स का फर्स्ट चैप्टर का पूरा नोट दिया, जो 7 पेज में टोटल चैप्टर कंप्लीट है, उसे मैंने पूरे एक पेज में आपको आगे पीछे कंप्लीट करके क्या दे दिया पूरा विथ नोट्स, कि आप एग्जाम में उसे देख के, उसे पढ़ के क्या उसे लिख सको, ठीक है। और ऑलरेडी मैंने उसको लाइव सेशन में आपको एक्सप्लेन भी किया था कि इस तरह से क्या-क्या चीजें हैं। और आज के इसे आज आपका 6:30 बजे आपका लाइव सेशन होने वाला है यूटिलिटी एनालिसिस का, ठीक है। तो उसे भी ज्वाइन कर लेना, देखते हैं कि आपका सपोर्ट और प्यार किस तरह से, ठीक है। तो चलो अब फट-, फटाफट नोटबुक और पेंसिल लेके बैठ जाना, पेंसिल या फिर पेन जो भी, क्योंकि यहाँ पे मैं चीजें वर्बली बोलूंगा और आपको उस तरह से नोट करनी रहेगी, ठीक है। सबसे पहली चीज अगर मैं बात करूं तो आपको क्या कर लेना है, आपको 8 मार्क्स के लिए explain the, uh, features, features of micro economics, ये आप scope and features of micro economics ये आपको नोट कर लेना है, ठीक है। फिर उसके बाद अगर हम बात करें तो दूसरा जो क्वेश्चन है आपको क्या कर लेना है, importance of macro economics, importance of macro economics, ठीक है। फिर तीसरा जो क्वेश्चन है आपका, state and explain the law of DMU with exceptions and assumptions, ये आपको क्या कर लेना है, रेडी कर लेना है, ठीक है। यहां पे हमने 3 क्वेश्चन आपको दे दिया। फिर उसके बाद अगर हम बात करें, फिर एक और आपका state and explain the law of demand, law of demand, ठीक है। लॉ ऑफ डिमांड का अजम्पशन, जब मैं लॉ ऑफ डिमांड बोल रहा हूं, कोई भी लॉ बोल रहा हूं तो उसका एक्सेप्शंस अजम्पशंस ये भी आपको क्या करके रख लेना है, ठीक है। ये हो गया। फिर आपको क्या रखना है, explain the various variation and changes in demand, ये वाला क्वेश्चन भी आपको क्या करके रख लेना है। फिर उसके बाद अगर हम लोग बात कर रहे हैं तो अब इला-, इलास्टिसिटी में आना। अब इलास्टिसिटी वाले चैप्टर्स में से आपको क्या करना है, इलास्टिसिटी वाले चैप्टर में अगर मैं बात करूं तो आपको प्राइस इलास्टिसिटी जो है, ये प्राइस इलास्टिसिटी वाला जो क्वेश्चन है वो आपको कर लेना है, ठीक है। Explain the price elasticity of demand, ये आपको पूरा अच्छे से कर लेना है। फिर state and explain the law of supply, अब अजम्पशन एक्सेप्शन साथ में कर लेना जब मैं लॉ ऑफ सप्लाई बोल रहा हूं आपको, ठीक है। फिर, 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 फिर एक आपका डिटर्मिनेंट्स, डिटर्मिनेंट्स मतलब क्या, what are the factors affecting the supply, तो ये वाली चीज भी आपको क्या करके क्या रख लेनी है, ठीक है। अब फॉर्म्स ऑफ मार्केट में आ जाओ आप लोग। और फॉर्म्स ऑफ मार्केट में अगर मैं बात करूं तो explain the meaning of perfect competition और उसके फीचर्स। फिर उसके बाद अगर हम बात करें तो सेम आपको मोनोपोली का भी करके रख लेना है।
A perfect competition, explain price determination under perfect competition, ये आपको करके रख लेना है, ठीक है। और एक ओलिगोपोली वाला आपको ये क्वेश्चन में से क्या कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे आज के लिए बस इतना ही। अब यहाँ पे मैंने आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिए, ये आपको डिनोट करके रख लेना है। अब ये जो क्वेश्चंस मैंने दिए, अगर आप चेकआउट करोगे तो आपको देखने मिलेगा कि जो पेपर बनता है, पेपर का ज्यादातर जो वेटेज होता है वो इन स्टार्टिंग के 5 चैप्टर से बहुत ज्यादा वेटेज बनता है, ठीक है। अब आगे और भी बाकी के चैप्टर्स की भी मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा। अभी जो मैंने दी है ये आपकी सीरीज 1 थी, सीरीज 2 भी आएगी और सीरीज 1 के, आ, नेक्स्ट 5 चैप्टर्स जो है आपके उसके भी आपके क्वेश्चंस बाकी है। तो कमेंट करो, दोस्तों के साथ शेयर करो, ताकि एक मोटिवेशन हमारे लिए आए, हमें भी पता चले कि भैया हम अकेले मेहनत कर रहे हैं कि आप लोग भी तैयार हो मेहनत करने के लिए, तो हम उस हिसाब से आपके लिए और भी चीजें क्या लेकर आ पाएंगे। तो मिलेंगे अगली वीडियो में, तो तब तक के लिए घर पर रहो सुरक्षित, अपने ध्यान रखना दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।